Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. UP BC sakhi yojana के बारे में, up bc sakhi scheme के बारे में हम इस video में बात करने वाले हैं। अगर आपको नहीं पता है up bc sakhi yojana kya hai, अभी इसके एप्लीकेशंस भी इनवाइट किए जा रहे हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन हम इस video में पहले तो यही जानेंगे कि bc sakhi yojana है क्या। देखिए, ये जो योजना है up bc sakhi yojana, ये यूपी स्टेट यानी उत्तर प्रदेश स्टेट की ये योजना है। उत्तर प्रदेश सरकार के ग्रामीण विकास विभाग के अंतर्गत आने वाले यूपी राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत ये घोषणा की गई है, ये योजना स्टार्ट की गई है और ये योजना 22 मई 2020 से शुरुआत की गई थी। अभी इसके करंट में अगर हम बात करें तो इसके एप्लीकेशंस स्टार्ट हो गए हैं। लास्ट डेट इसकी 5 फरवरी रहेगी। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इस स्कीम का जो मकसद है, ये जो योजना स्टार्ट की गई है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, इसका जो मकसद है, उद्देश्य है, वो है ग्रामीण महिलाओं को रोजगार प्रदान करना। साथ ही जो ग्रामीण क्षेत्र हैं, रूरल एरियाज हैं, वहाँ पर जो लोग रह रहे हैं उनको डिजिटल लेन देन जैसी सुविधाएं प्रदान करना, यानी बैंकिंग से रिलेटेड, बैंकिंग के क्षेत्र में ये योजना आप कह सकते हैं। यहाँ पर जो स्कीम रखी गई है, ये जो योजना है you bc sakhi yojana, इसमें जो महिलाएं हैं, जो महिलाएं यहाँ पर सिलेक्ट होंगी, जो भर्ती यहाँ पर होगी, उनको गांव-गांव जाकर के बैंकिंग फैसिलिटी गांव के लोगों को देनी होगी। सो ये बैंकिंग से जुड़ी हुई एक योजना है और ये दो मकसद से यहाँ पर ये योजना लाई गई है। एक तो महिलाओं को रोजगार मिल सके और दूसरा जो ग्रामीण क्षेत्र में लोग बाग रह रहे हैं, जिन्हें बैंकिंग सुविधा में उन्हें दिक्कत ना हो, बैंकिंग से रिलेटेड जो भी काम हो उन्हें उनके गांव तक, उनके घर तक ये सुविधाएं, ये जो bc sakhi जो सिलेक्ट की जाएंगी वो गांव-गांव जाकर के ये सुविधाएं देंगी। सो ये है up bc sakhi yojana, या इनको बैंक दीदी के नाम से भी लोग बाग जानते हैं, पहचानते हैं, bank bali didi के नाम से। और अगर हम बात करें कि इसका जो आप नोटिस देखना चाहते हैं या ये किस वेबसाइट के थ्रू, तो आप यहाँ पर W W W dot U P S R L M dot O R G website है, वहाँ पर जाकर के आप देख सकते हैं। सो, अभी हमने देखा कि up bc sakhi yojana kya hai, अब कौन इसमें आवेदन कर सकता है, एलिजिबिलिटी क्या है, सैलरी क्या मिलेगी, ये अब हम जान लेते हैं। bc sakhi, वीसी, वीसी का फुल फॉर्म है यहाँ पर बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट सखी। और अगर हम ऑर्गेनाइजेशन का नाम जानें तो ये Uttar Pradesh state rural livelihood mission के थ्रू यहाँ पर ये नोटिफिकेशन निकाला गया है।
अगर हम अभी तो 2023 में अगर हम बात करें, अभी जो वैकेंसीज टोटल आई हुई हैं 3808 टोटल वैकेंसी है। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है। कौन इसमें अप्लाई करेगा? तो सिर्फ और सिर्फ फीमेल कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेंगी। ये जो योजना है ये फीमेल कैंडिडेट के लिए है, महिलाओं के लिए है, मेल कैंडिडेट के लिए ये योजना नहीं है। इसमें सिर्फ फीमेल कैंडिडेट ही आवेदन कर सकती हैं। अब ये यूपी स्टेट, यूपी उत्तर प्रदेश राज्य की ये योजना है, तो इसमें जो महिलाएं रहेंगी वो उत्तर प्रदेश राज्य की ही रहेंगी। उत्तर प्रदेश की मूल निवासी, स्थायी निवासी ही इसमें आवेदन कर सकती हैं। और ये जिस ग्राम पंचायत में आप आवेदन कर रही हैं, जहां से आप बिलोंग करती हैं, उसी ग्राम पंचायत के लिए आप आवेदन कर सकती हैं। अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो जो भी फीमेल कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करना चाहती हैं या इंटरेस्टेड हैं, तो इस योजना का लाभ लेना चाहती हैं, तो उनका पास आउट होना ज़रूरी है टेंथ क्लास। कम से कम आप टेंथ पास आउट हैं, आप इसके लिए एलिजिबल हैं, आवेदन कर सकती हैं। इस योजना के तहत आप भर्ती ले सकती हैं। वहीं अगर हम एज लिमिट की बात करेंगे तो एज यहाँ पर रखी गई है 18 से 50 साल जनरल के लिए, रिजर्व कैटेगरीज में रिलैक्सेशन भी रहेगा। सो 18 से 50 साल की फीमेल कैंडिडेट यूपी स्टेट की जो भी डोमिसाइल हैं, जो परमानेंट स्थायी जो निवासी हैं, वो वहां से आवेदन कर सकती हैं। अप्लाई करने के लिए आपको कोई भी फीस यहां पर पे नहीं करनी है। सिलेक्शन प्रोसीजर आपका मेरिट के बेस पर होगा। टेंथ का जो भी परसेंटेज होगा उसी के बेस पर यहाँ पर सिलेक्शन होगा। कोई भी आपका टेस्ट या इंटरव्यू कुछ भी नहीं होगा, सिंपल आपका मेरिट के बेस पर सिलेक्शन रहेगा। सो ये है up bc sakhi yojana, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई गई bc sakhi yojana, जिसके अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में ग्रामीण क्षेत्रों में जो लोग रह रहे हैं वहां तक बैंकिंग सेवाओं को पहुंचाना, ये bc sakhi का काम रहेगा, या इसको bank bali didi भी लोग बाग कहते हैं, bank bali didi. ये भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा भारत के विभिन्न बैंकों के अंतर्गत माइक्रो एटीएम के द्वारा ग्रामीणों तक बैंकिंग सेवाओं को पहुंचाया जाता है, जिसमें बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट सखी यानी bc sakhi ये अहम भूमिका निभाती हैं। सो bc sakhi yojana kya hai और 2023 में अभी एप्लीकेशन से स्टार्ट है, आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अप्लाई करने के लिए आपको bc sakhi yojana एक ऐप है, प्ले स्टोर पर जाकर के आपको वो ऐप डाउनलोड करना होगा, वहां से आप उसमें आवेदन कर सकेंगे। आशा करती हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you.